Hello students, last question है आपके पास, क्वेश्चन नंबर 11th। ए के लिए आपको वैल्यूज दे रखी है, देखो पहले से, ए कॉमा बी कॉमा सी और some elements of A multiply B R. अच्छा ठीक है, ए मल्टीप्लाई बी के आपके कुछ एलिमेंट्स आपके सामने दे रहा है, ये ए कॉमा पी दे रहा है, बी कॉमा क्यू दे रहा है और सी कॉमा पी दे रहा है। सारे नहीं है बट कुछ है ये, है ना। राइट द सेट बी लिखना है आपको इसमें से चूज करके, तो बी तो मैं चूज कर ही सकता हूँ इजीली। सेकंड कंपोनेंट उठाना है मुझे, यानी पी एंड क्यू। अभी कंफर्म कैसे होगा कि यहीं पे इसका एंड हो गया है, तो कंफर्म करने के लिए देखो इसने क्या कहा, find the remaining ordered pair. तो रिमेनिंग एलिमेंट्स भी निकाल देता हूँ मैं साथ में, पहले ए को पी से कर लिया, हाँ, कर रखा है, ए को क्यू से कर लिया, नहीं किया, ये लो ए कॉमा क्यू, ये रिमेनिंग एलिमेंट का पहला। फिर बी को पी से कर लिया, नहीं सर नहीं किया, बी को पी से नहीं किया, बी को क्यू से कर लिया है, सी को पी से कर लिया, हाँ सर कर लिया, सी को क्यू से नहीं किया है, ये लो, ठीक है, बिल्कुल ओके मामला। ये रिमेनिंग एलिमेंट्स हो गए। और क्या फाइंड करना है, सच डैट, ये देखो ये कंडीशन है आपके सामने गिवन थी, इधर से मैंने यहाँ पे हिंट लगाया, ये इसके फाइनल है। क्यों, ये तभी पॉसिबल है जब N A multiply N B होता है। ये 6 कब आएगा, जब ए के 3 एलिमेंट है तो इसके 2 होंगे जब तो होगा ये, है ना। तो ये 2 है, यही कंफर्म कैसे हुआ अपन को इस लास्ट वाले वर्ड से हुआ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 कंप्लीटेड।